Hello and welcome to hundred episode of low back pain series. I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे how to travel in herniated disc. ये बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा है कि जब हमें disc bulge हो जाए, Low Back Pain है, Sciatica है, तो हम ट्रैवल कैसे करें। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि अब जो अर्निंग हैंड है वो सिंगल अर्निंग हैंड है। जो बंदे को प्रॉब्लम आ गई है या जिस पेशेंट को, जिसने काम भी खुद करना है, ऑफिस भी खुद जाना है, या अपने काम पे अगर कोई प्रोफेशनल है तो उसने वो खुद ही काम करना है, तो अगर उसी को प्रॉब्लम आ गई है तो उसको होता है कि मैं ट्रैवल कैसे करूं, चाहे वो बाइक पे करना है, चाहे हमारे जो मिलिट्री पर्सन है, बहुत सारे कंसल्टेशन लेते हैं मेरे से आर्मी वाले भी, तो उनको भी बहुत प्रॉब्लम आती है कि हमारे कहते हैं एक तो पेट्रोलिंग बहुत होता है और एक हमें कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा देर चलना भी पड़ता है और बहुत ज़्यादा ट्रैवल भी करना पड़ता है, तो कभी कार में, जीप में, तो इस तरह से वो कहते हैं हम ट्रैवल कैसे करें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और सबसे पहले तो मैं आप सब सबको शुक्रिया करना चाहता हूँ कि आपकी वजह से और भगवान की दया से हमारा ये हंड्रेड एपिसोड आ रहा है Low Back Pain सीरीज़ पे, और ये फर्स्ट हिंदी सीरीज़ है यूट्यूब पे जो कि हंड्रेड एपिसोड्स कंप्लीट कर रही है सिर्फ Low Back Pain सीरीज़ पे। तो ये बहुत बहुत thank you आपका, बहुत बहुत धन्यवाद है। और अब आपको मैं बताऊंगा तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपने ध्यान में रखनी है जब भी आपने ट्रैवल करना है, चाहे वो किसी भी तरह का पेशेंट है, बैक पेन का, disc bulge का, ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट जो हैं वो हमेशा ध्यान में रखें तो उसकी जो travelling है वो थोड़ी ईजी हो जाएगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। Travelling के टाइम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हमें जो जर्क हैं, जो झटके हैं वो कम से कम लगे, क्योंकि जितने झटके लगेंगे वाइब्रेटरी मोशन होगा उतना हमारी स्पाइन पे और ज़्यादा डिफेक्ट आता जाएगा। जैसे मान लीजिए किसी को एक्यूट disc bulge है, उसकी तो स्टेबिलिटी इतनी कम होती है कि उससे झटके बर्दाश्त नहीं होंगे। दूसरी बात, जो क्रॉनिक वाले भी हैं उनको भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि कई बार क्या होता है disc bulge के एपिसोड जो है वो बार बार होते हैं उनकी वीकनेस की वजह से। तो कोर मसल अगर स्ट्रेंथन नहीं है तो झटके जो है वो बॉडी बर्दाश्त नहीं करेगी, तो इंस्टेबिलिटी और बढ़ जाएगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कार में ट्रैवल कर रहे हैं या किसी भी अपने कोई फोर व्हीलर में ट्रैवल कर रहे हैं तो उसको आपने क्या करना है, वो ऊंची हाइट का होना चाहिए। जैसे एस यू वीज आती हैं कार में, तो जिसके पास तो एस यू वी है तो बहुत अच्छी है वो एस यू वी, जिसके पास ऑप्शन है। मैं ये हमेशा ऑप्शनल रख रहा हूँ, मैं ये ज़रूरी नहीं कह रहा कि अब अब प्रॉब्लम आ गई तो अब आप एस यू वी ले लीजिए। जो ये कर सकता है वो बेटर है, जो नहीं कर सकता उसके लिए ऑल्टरनेटिव मेथड बता दूंगा। तो एस यू वी क्या होती है, ऊंची होती है, ईजी होता है बैठना और उतरना। और जो सिडान होती है, जिस जिसको हम कहते हैं जो नीचे वाली सीट होती है, जैसे लग्जरी कार्स भी होती है सिडान वाली, तो नीचे होती है सीट, जो हमें नीचे से जब बैठ के उठना होता है तो बहुत मुश्किल आती है। और दूसरा, जो जर्की एक्टिविटी है वो कम से कम हो, इसलिए बेटर है अगर पेशेंट खुद ड्राइव कर सकता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उसको पता है कि कब स्लो करना है कब फास्ट करना है। अगर वो डिपेंडेंट है, कोई ड्राइवर चला रहा है और वो खुद तो पीछे से बैठा है या अपने नॉन Driving सीट पे बैठा है, तो उसके लिए क्या होता है, उसको पता नहीं लगेगा कि कब जर्क आएगा, एकदम से अगर वो उसका ध्यान नहीं है तो उसको जर्क ज़्यादा लग सकता है। तो इसलिए बेटर है कि खुद ड्राइव करें।
इसी तरह से आता है कि जब हम बाइक पे जा रहे हैं तो बाइक वालों के पास ऑल्टरनेटिव ज़्यादा नहीं होता है, टू व्हीलर के पास ऑल्टरनेटिव ज़्यादा नहीं है, तो उनको क्या करना होता है, Lumbosacral belt ज़रूर लगानी पड़ती है। बेल्ट लगा के करेंगे तो उनका जो बेल्ट का क्या पर्पज़ होता है, वो हमारे जो पेट के मसल्स हैं, हमारे कोर मसल्स हैं, उनको स्टेबल स्टेबिलिटी देता है, स्टेबलाइज करता है हमारे डीप एब्डोमिनल्स को। तो हमें लगता है कि बेल्ट सिर्फ बैक को सपोर्ट करती है, बेल्ट बैक को नहीं, हमारे पेट को सपोर्ट करती है, ताकि जो हमारे कोर मसल हैं वो आगे से उसको एब्डोमेन को होल्ड करके रखे। एब्डोमेन मसल जो है वो स्पाइन को इस तरह से रैप कर लेंगे, होल्ड कर लेंगे, तो झटके लगने हैं वो कम हो जाएंगे। तो इसलिए जो बाइक में ट्रैवल कर रहे हैं या टू व्हीलर पे जा रहे हैं तो वो बेल्ट लगा के जाएं, चाहे उनको प्रॉब्लम disc bulge की अभी एक्यूट है चाहे क्रॉनिक है। तो इस तरह से जो कार में ट्रैवल कर रहे हैं वो भी Lumbosacral belt लगा के जाएं, क्योंकि जब travelling के टाइम जब भी हमें जर्क लगेगा तो बेल्ट जो है वो आपके कोर मसल्स को स्टेबल रखेगी। जब तक खुद की स्टेबिलिटी नहीं है तब तक हमें पैसिवली यानी कि बाहर से हमें सपोर्ट लेना ही पड़ेगा। तो इस तरह से कार और बाइक पे ट्रैवल कर रहे हैं तो आप ज़रूर Lumbosacral belt लगा के जाइए। अब सेकंड आता है कि जब भी हमें कहीं पे ट्रैवल करना पड़ता है, मान लीजिए पेशेंट हमें कहते हैं कि मेरा जो काम है या मुझे कोई मीटिंग पे जाना है या कोई फंक्शन पे जाना है, तो इसलिए हमें कई बार दो तीन दिन वहाँ पे रहना पड़ेगा। तो जब वो ट्रैवल कर रहे हैं, लंबा ट्रैवल कर रहे हैं और वहाँ पे रुकना है, उसके लिए हमें चाहिए होता है हीटिंग पैड। ये इस तरह से हम हीटिंग पैड यूज़ कर सकते हैं। अब हीटिंग पैड यूज़ करने से क्यों मैं बोल रहा हूँ हीटिंग पैड, क्योंकि वहाँ पे जाके आपको पता नहीं मैट्रेस कैसा मिलेगा, आपकी तरह की सराउंडिंग्स हैं या नहीं है, बैठने उठेगा किस तरह से, तो इसलिए हीटिंग पैड लेने से पेशेंट को थोड़ी सा रिलीफ मिलता है, उसके मसल स्पाज्म जो है वो दूर होता है। तो ये इलेक्ट्रिकल हीटिंग पैड है, ये travelling के टाइम काम नहीं आएगा, पर जहाँ पे आप पहुँचेंगे वहाँ पे जाके आप प्लग इन करके इसकी हीट ले सकते हो, क्योंकि हर जगह पे हीट अवेलेबल नहीं हो सकती। होटल में रुक रहे हैं, किसी के घर में रुक रहे हैं, तो आपके पास आपका हीटिंग पैड होना चाहिए। तो इसको ऑर्डर करने के लिए नीचे लिखे नंबर पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। इसी तरह से कार में ट्रैवल करने के लिए बैक को और सपोर्ट देने के लिए हमारे पास काम आती है ये back rest. Back rest for car seat और backrest for office chair, ये दोनों में यूज कर सकते हैं। जब भी इसको लगाएंगे तो ये आपको सीधा बिठाएगी। एक इसका ये जो लंबर कर्व है वो आपकी बैक को सपोर्ट देके रखेगा, क्योंकि मोस्टली क्या होता है जब हम बैठते हैं तो स्पाइन चली जाती है फ्लेक्शन में, जिससे प्रॉब्लम और बढ़ती है। एक तो ये अटेंटिव होकर बैठेगा, पोस्चर सीधा रखेगा, और जो लंबर कर्व है वो आपके बैक को, लोअर बैक को हमेशा सपोर्ट रखेगा। तो इसको भी बैक रेस्ट मतलब जो आपका कार, किसी भी कार में यूज कर सकते हैं और किसी भी ऑफिस चेयर में इसको यूज कर सकते हो, ये सबके पास होनी चाहिए, क्योंकि पेशेंट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका काम। अब कई लोग मैंने देखा है कि उनको होता है कि अगर प्रॉब्लम है पर उसके साथ साथ काम उनका चल रहा है, कहीं पे उन्होंने जाना है, वो हो रहा है, तो उनको जो डिप्रेसिव वो कम फील होता है। अदरवाइज पेशेंट का क्या होता है, एक तो काम भी रुका हुआ है, ऊपर से प्रॉब्लम आई हुई है, तो वो अर्निंग भी नहीं हो रही, काम भी नहीं हो रहा, तो उसको डिप्रेसिव स्ट्रेस फील होने लग पड़ता है। तो इस तरह का स्ट्रेस ना फील हो, इसलिए हमें ऐसे ऑल्टरनेटिव मेथड जो हैं वो यूज़ करने चाहिए, ताकि वो कहीं आ जा सके, ताकि उसका जो ब्रेन है, वो जो माइंड है वो रिलैक्स रहे और अपने जो डिप्रेशन है उसको वो कम कर सके। काम चलता रहे प्रॉब्लम के साथ साथ, क्योंकि प्रॉब्लम धीरे धीरे आगे हील हो जानी है। पर ऐसा नहीं है कि हम दो दो तीन तीन महीने तक रेस्ट करेंगे और काम बिल्कुल नहीं करेंगे। तो काम भी करिए, साथ साथ ये मेथड्स भी यूज़ करिए। तो बैक रेस्ट के ऊपर मैंने एक और वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे यूज़ करना है हमने ऑफिस चेयर पे भी और कार में भी किस तरह से यूज़ करना है। तो उसको ऑर्डर करने के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके ऑर्डर कर सकते हैं। बैक रेस्ट और हीटिंग पैड का कॉम्बो ऑर्डर करने के लिए भी नीचे लिखे नंबर पर जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। और Lumbosacral belt आपको बताया, मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि आप अपने साइज़ के हिसाब से उस डिस्क्रिप्शन लिंक से मंगवा सकते हैं। तो इस तरह से हम ये तीनों प्रोडक्ट्स जो हैं travelling के टाइम इनको यूज़ करिए, ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। जो हीटिंग पैड है वो हेल्प करेगा आपको एक्सरसाइज से पहले हीट लेने में, और एक्सरसाइज के बाद जब रिलैक्स होना है तो भी हीट लेने में उसको हेल्प करेगा। बाकी दोनों सपोर्टिव डिवाइस रहेंगे। जो हमारा Backrest है वो आपका पॉस्चर सही रखेगा travelling के टाइम, और जो BELT है हमारी Lumbosacral belt है वो आपको जर्क से, झटकों से बचाएगी। तो इनको सबको यूज़ कर सकते हैं और इनको ऑर्डर करने के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि travelling, low back pain, sciatica, herniated disc, disc bulge हर एक में लोगों को करनी पड़ती है, चाहे वो डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं, कहीं पे अपनी मीटिंग पे जा रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको जाना पड़ता है। वैसे ज़्यादातर हमें जो एक्यूट disc bulge है उसमें रेस्ट लेना चाहिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ। और उसके बाद जब आपको लगेगा कि थोड़ा सा अब काम करने लायक हो चुका है, फिर प्रिकॉशनरी हमें ये चीज़ें बाद में भी यूज़ करते रहना चाहिए। तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और एक बार फिर से मैं आपको धन्यवाद देता हूँ जो आपने हमारी low back pain series को इतना सुपर हिट बनाया यूट्यूब पे, और इसकी हेल्प से ही हमें बहुत सारे यूट्यूब ने भी हमें अवार्ड्स दिए हैं, और इसके लिए जो low back pain series है इसको हम कंटिन्यू करते रहेंगे। तो हंड्रेड एपिसोड्स पूरे करने के लिए एक बार फिर से आपका धन्यवाद और भगवान का भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Have a nice day, take care of yourself.